आज हम पढ़ेंगे सैयद काल और लोदी काल। तो सबसे पहले हम देखेंगे सैयद काल के बारे में। सैयद वंश 1414 में शुरू हुआ और ये सिर्फ सैंतीस साल तक चला, यानी कि 1451 में ये समाप्त भी हो गया। फिर हम देखेंगे कि इसको शुरू किसने किया, खिजर खान ने इसे शुरू किया। खिजर खान ने रैयत आला की उपाधि ली, इन्होंने कभी सुल्तान की उपाधि नहीं ली, इनका नाम था रैयत आला, अपने आप को कहते थे। अब हम देखेंगे कि खिजर खान जो है वो तैमूर के बेटे को बहुत खुश रखते थे, शाहरुख को हमेशा भेंट देते रहते थे और शाहरुख जो कि तैमूर के बेटे हैं, इनके नाम का खुतबा भी पढ़वाते थे ताकि तैमूर जो है वो इन पे अटैक ना हो जाए वापस से। अब खिजर खान के बेटे आते हैं। खिजर खान जो है वो 1421 तक ही रहते हैं। इनके बेटे का नाम था मुबारक शाह और इन्होंने मुबारकबाद की स्थापना की। मुबारकबाद जो शहर है, तारीख मुबारक शाही ये किताब इनके द्वारा ही, इनके समय में ही लिखा गया। ये लिखा गया था याहिया याहिया सरहिंद के द्वारा, याहिया सरहिंद के द्वारा। अब इनके पुत्र मुबारक शाह जो थे, इन्होंने सिक्के भी जारी करवाए, जारी हो गए थे सिक्के, सिक्के 20 साल तक ये थे, 1414 से लेकर उसके बाद हम देखेंगे कि 1434 तक रहते हैं। एक्चुअली ये शुरुआत तो इनका होता है 1421 से ही, क्योंकि इनके पिता का जब मृत्यु होगा तो उसके बाद से ही शुरू होगा, तो 1421 से ये 34 तक रहते हैं और अपने आप को ये शाह कहलाते हैं। ठीक है, अंतिम शासक जो है वो है अलाउद्दीन आलम शाह और 1445 से लेकर 51 तक ये अंतिम शासक रहते हैं। फिर 51 में क्या होता है कि बहलूल लोदी अपना नया वंश स्थापित करते हैं, इनको मार देते हैं और बहलूल लोदी अपना वंश स्थापित करते हैं जिसका नाम है लोदी वंश। ये पहला अफगान वंश था भारत में, इसके पहले कभी कोई अफगानी ने भारत में रूल नहीं। तो 1451 से लेकर 1526 तक ये लोदी वंश होता है। बहलूल लोदी जो है वो सबसे पहले राजा होते हैं 1451 से लेकर 1489 तक। बहलूली सिक्के भी चलाए जाते हैं और शाहू खेल शाह शाहू खेल शाखा, एक्चुअली ये अफगानियों का एक शाखा है जो कि है शाहुल खेल, ये पूछा गया है। बहलूल लोदी इसी शाखा से थे। और आप देखिएगा कि ये जो लास्ट अटैक ऑन ग्वालियर, इनका आखिरी अटैक जो है ये ग्वालियर पे रहता है। जो लोग बहुत अमीर होते हैं उनको ये मसंद ए अली के नाम से कहते हैं, बहलूल लोदी उनको मसंद ए अली कहते हैं। उसके बाद लोदी के पुत्र आते हैं जिनका नाम होता है निजाम खान, लेकिन इनका नाम सिकंदर लोदी भी होता है। अब सिकंदर लोदी जो है वो 17 जुलाई 1489 को ये गद्दी संभालते हैं और आगरा के पास एक नवीन नगर बसाते हैं, नया नगर ये आगरा में बसाते हैं। 1506 में ये आगरा को अपनी राजधानी बनाते हैं। ये काफी ही कट्टर थे।
इन्होंने अपना उपनाम रखा हुआ था गुलरुखी। गुलरुखी इन्हीं को कहते हैं। गुलरुखी नाम से ये कविता लिखते थे। इन्होंने ज्वालामुखी में जो मंदिर था उसको तुड़वा दिया था और ज्वालामुखी का जो मंदिर था इसको तुड़वा कर इन्होंने जो मूर्ति के टुकड़े थे ये दे दिए थे कसाईयों को, ताकि वो उससे मांस को नापे। ये चीज इन्होंने किया था। ये नगर कोट में ये मंदिर था। अब ये लज्जत सिकंदर शाही, ये क्या है? ये गयान विद्या है, यानी कि गाने का विद्या। ये लज्जत सिकंदर शाही को भी ये स्थापित करते हैं। आयुर्वेद में जो भी ज्ञान है उसको ये फारसी भाषा में अनुवाद करवा के इसको फरहिंदे सिकंदरी के नाम से छपवाते भी हैं। ये नाप का एक इकाई देते हैं। नाप का इकाई जो है वो 30 इंच नाप का इकाई देते हैं और गज गज ए सिकंदरी इसका नाम रहता है। गज ए सिकंदरी यानी कि गज के इकाई का ये रहता है। फिर आप देखिएगा कि जजिया इन्होंने वापस से शुरू करवा दिया। क्या आप मुझे बता सकते हैं कि वो कौन सा राजा था जिसने जजिया टैक्स को बंद करवाया था? सिकंदर लोदी ने जजिया को वापस से शुरू करवा दिया है। अनाज पर जकात ये बंद करवाते हैं और कोई भी महिला जो है, स्त्री जो है, वो कहाँ नहीं जा सकती, पीर और मज़ारों पर जाना रुकवा देते हैं। 21 नवंबर 1517 में इनकी मृत्यु हो जाती है। इसके बाद जो आखिरी शासक हैं लोदी वंश के, ये आते हैं इब्राहिम लोदी। इब्राहिम लोदी जो है वो सिकंदर लोदी के पुत्र होते हैं और इब्राहिम लोदी के ही चाचा जी, तो इब्राहिम लोदी के चाचा आलम खान और अफगान के सरदार दौलत खान, ये दोनों बुला लेते हैं बाबर को ताकि ये इब्राहिम लोदी को गद्दी से हटाकर भारत का सम्राट इन लोगों को बना दें। लेकिन आप जानते हैं कि बाबर आते हैं और बाबर आने के बाद मुगल वंश की स्थापना करते हैं। तो 21 अप्रैल 1526 में बाबर आते हैं, पानीपत का पहला युद्ध होता है और लोदी वंश जो है वो समाप्त हो जाता है। के बाद हम देखेंगे, बस एक और टॉपिक है कि इसी समय इसी समय तोताए हिंद कहलाने वाले तोताए हिंद कहलाने वाले आमिर खुसरो भी रहते हैं। आमिर खुसरो के बारे में कहते हैं कि ये नौ राजा के समय में रहते हैं। इनका जन्म ईट ईटा में होता है। एटा जो है ये उत्तर प्रदेश में जगह है और ये 1253 में इनका जन्म होता है। पटियाला नामक स्थान के, पटियाली जो है एक जगह है एटा में, यहीं पे इनका जन्म होता है। इन्हें अबुल हसन खुसरो के नाम से जाना जाता है। नौ सुल्तान के समय में ये थे। मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि कौन से सुल्तान से लेकर कौन से सुल्तान तक ये थे, क्योंकि आप जानते हैं कि दिल्ली सल्तनत का ये आपका आखिरी वीडियो है। हमने स्लेव डायनेस्टी और जो खिलजी डायनेस्टी है, तुगलक डायनेस्टी ऑलरेडी कर लिया है, ठीक है। तो आप इसे मुझे बताइए कि नौ सुल्तान थे कौन से, मैंने आपको क्लासेस के बीच में बताया है। अब ये काव्यशाला को बनाते हैं जो कि हिंदुस्तानी शाला होता है, औलिया, निजामुद्दीन औलिया के ये शिष्य होते हैं। खड़ी बोली, भारत में जो खड़ी बोली बोली जाती है, इसके पीछे इनका ही मतलब हुनर रहता है जो ये मिक्स करके बोली को बोलते हैं। तोताए हिंद इन्हें कहते हैं। वीणा को और ईरानी तंबूरा को मिक्स करके इन्होंने सितार, सितार के जनक यही हैं, तो सितार के ये जनक रहते हैं। जितने भी फैक्ट्स थे सैयद और लोदी में, जो कि आपके bpsc के एग्जामिनेशन में पूछे जाएंगे, वो सब हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिए हैं। बताइएगा मुझे वीडियो कैसा लगा। Thank you.